नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Congress Party की तरफ से लोगों को लुभाने की हजार कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन जनता को कांग्रेस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। इसीलिए कांग्रेस जो भी मिशन लेकर आ रही है, जनता कांग्रेस को आईना दिखा रही है और उनके किसी भी मिशन को कामयाब नहीं होने दिया जा रहा। अब एक बार फिर से जनता ने कांग्रेस के एक ऐसे अभियान को नकारा है जिससे कांग्रेस ने बड़ी उम्मीदें लगाई थी, लेकिन उनके अरमानों पर पानी फेरने का काम जनता ने किया है और उनको उनकी असली जगह भी दिखा दी है। क्या है पूरा मामला और कैसे कांग्रेस एक बार फिर से अपने प्लान में फेल हो गई है, सब कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं।
कांग्रेस के मिशन को जनता ने नकारा। चंदा मांगने पर झोली भर के मिली गालियाँ। Donate for Desh की उड़ी धज्जियाँ। कांग्रेस को लोगों ने दिखाया आईना।
लोकसभा चुनाव 2024 के लिए तैयारियों में जुटी Congress Party को एक जोरदार झटका लगा है, क्योंकि कांग्रेस ने लोगों से चंदा लेने का जो प्लान बनाया था वो प्लान अब बुरी तरह से फेल हो गया है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस के इस मिशन को जनता ने ही फेल कर दिया। जी हाँ, Congress Party ने समर्थकों से चंदा इकट्ठा करने के लिए Donate for Desh नाम का अभियान शुरू किया। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने खुद एक लाख अड़तीस हजार रुपए देकर इस अभियान की शुरुआत की, लेकिन पार्टी के साथ खेला हो गया। खेला इसीलिए क्योंकि कांग्रेस ने जिस नाम का अभियान शुरू किया उसका नाम डोमेन नेम किसी और ने रजिस्टर्ड कर लिया। ना सिर्फ रजिस्टर कर लिया बल्कि वहां भाजपा को डोनेट करने का लिंक भी डाल दिया। इसके बाद कांग्रेस जिन समर्थकों से डोनेशन की अपेक्षा कर रही थी वही अब उसे गाली दे रहे हैं। उदाहरण के लिए खुद को सेकुलर लिबरल बताने वाले संदीप मधुधाने का ट्वीट ही देख लीजिए। उन्होंने कांग्रेस के इस अभियान के शुरू होते ही इसकी तीन खामियां गिना दी। पार्टी की खोखली प्लानिंग, आलाकमान की तरफ से कोई निगरानी नहीं और व्यवहारिक ज्ञान की कमी। उन्होंने इसे अशुभ संकेत बताते हुए कहा कि अगर धूर्त विरोधियों की तरफ से आपका सबसे बड़ा क्राउड फंडिंग प्रोग्राम हाईजैक कर लिया जाता है, ये आपकी नाकामी को दिखाता है, विरोधियों की नहीं। उन्होंने आगे लिखा कि आज की रियल पॉलिटिक नैतिकता की जगह परिस्थिति और व्यवहार के हिसाब से चलने वाली राजनीति में स्वागत है। सुप्रिया श्रीनेत ने भाजपा के डरे होने का दावा करते हुए फर्जी डोनेशन लिंक बनाकर कांग्रेस समर्थकों को भ्रमित करने का आरोप लगाया। इस पर भी संदीप ने रिप्लाई दिया। उन्होंने वही किया जो कांग्रेस में नीतियां बनाने वालों ने नजरअंदाज किया। उन्होंने कहा कि पार्टी के लिए जरूरी डोमेन्स को सुरक्षित रखा जाना चाहिए। वहीं एक अन्य यूजर ने तो ये तक सलाह दे डाली, क्योंकि Donate for Desh अभियान को हाईजैक कर लिया गया है, इसीलिए Congress Party अपने डोनेशन कैंपेन का नाम बदलकर कुछ और रख दे। साथ ही अखबारों से लेकर मीडिया तक में इसका प्रचार करने की सलाह दे डाली। बता दें कि यदि कोई भी व्यक्ति वेबसाइट को खोलता है तो इस पर भाजपा को चंदा देने का पेज खुलता है। यहाँ नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देकर भाजपा को चंदा देने का फॉर्म खुलता है। वहीं donation for Desh dot com और donation for Desh dot in भी कांग्रेस नहीं ले पाई, जिसकी वजह से कांग्रेस की फजीहत अब चारों तरफ हो रही है। वहीं ऐसे में कांग्रेस की स्थिति देखी देखते हुए कई तरह के सवाल उठ रहे हैं कि आखिर ऐसी क्या नौबत आ गई कि कांग्रेस को चंदा मांगने की जरूरत पड़ गई। दरअसल आपको बता दें कि कांग्रेस ने अगले साल लोकसभा चुनाव से पहले पैसा जुटाने के लिए क्राउड फंडिंग अभियान शुरू किया है। पार्टी मुख्यालय में कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल और कोषाध्यक्ष अजय माकन ने Donate for Desh अभियान शुरू करते हुए कहा कि 18 साल से ऊपर का भारतीय नागरिक कांग्रेस को न्यूनतम एक सौ अड़तीस रुपए और अधिकतम एक सौ अड़तीस रुपए के गुर्जन में पैसे दे सकता है, जैसे एक हजार तीन सौ अस्सी रुपए, तेरह हजार आठ सौ रुपए। वेणुगोपाल ने पार्टी के इस अभियान को महात्मा गांधी के तिलक स्वराज फंड से जोड़ते हुए कहा, ये फंड ऐसा भारत बनाने में मदद करेगा जिसमें संसाधनों का समान बंटवारा होगा और सबको बराबर मौका मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी BJP ने कांग्रेस के इस अभियान का मजाक उड़ाते हुए ट्वीट किया, जिसमें एक फिल्म की क्लिप दिखाई गई। क्लिप में जनता के चुनावी चंदे से मिले पैसे को काले धन में मिलाकर सफेद बनाने की तरकीब बताई जा रही है। BJP के आईटी विभाग के प्रमुख अमित मालवीय ने कांग्रेस के इस ऐलान के लाखों को धोखा देने की तरकीब बताई है और कहा है कि ये लोग गांधी और तिलक की छवि को धूमिल करने निकले हैं। BJP नेता शहजाद पूनावाला ने हाल में कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के घर से 300 करोड़ रुपए बरामदगी का हवाला देते हुए कहा कि ये पार्टी में फैले भ्रष्टाचार से लोगों का ध्यान हटाने का तरीका है। भले ही BJP ने कांग्रेस इसके अभियान पर हमला किया हो, लेकिन ये साफ है कि कांग्रेस को मिल रहा चुनावी चंदा काफी घटा है। लगातार 10 साल तक सत्ता से बाहर रहने की वजह से उसकी आय के स्रोत घटते जा रहे हैं और अब मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में चुनावी हार ने उसकी पैसा इकट्ठा करने की ताकत को और ज्यादा कमजोर कर दिया है। यही वजह है कि कांग्रेस ने लोगों से पैसा जुटाने के लिए अभियान शुरू किया है।
किसके पास कितना पैसा?
राजनीतिक पार्टियों के कामकाज पर नजर रखने वाले संगठन एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने इस साल सितंबर में राजनीतिक दलों की इनकम टैक्स रिटर्न फाइल के आधार पर एक रिपोर्ट पेश की थी। इसके मुताबिक वर्ष 2020-21 राष्ट्रीय पार्टियों में सबसे ज्यादा संपत्ति BJP के पास थी। BJP के पास 2015-16 में आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए की संपत्ति थी, लेकिन साल 2020-21 में ये बढ़कर छह करोड़ रुपए पर पहुंच गई। वहीं कांग्रेस के पास 2013-14 में कांग्रेस के पास सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए की संपत्ति थी। 2019-20 में ये बढ़कर ये संपत्ति नौ सौ उनतीस करोड़ रुपए पर पहुंच गई थी, लेकिन 2021-22 में घटकर 806 करोड़ रुपए पर पहुंच गई, जबकि 2013-14 के बाद BJP की संपत्ति में लगभग आठ गुना बढ़ोतरी हुई है। ये एकमात्र ऐसी पार्टी है जिसकी संपत्ति लगातार हर साल बढ़ी है। दरअसल जो भी पार्टी सत्ता में रहती है उसे ज्यादा चुनावी चंदा मिलता है और उसकी संपत्ति में इजाफा होता है, बढ़ोतरी होती है। 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के पास पाँच सौ छियासी करोड़ की संपत्ति थी, जबकि BJP की संपत्ति चार सौ चौसठ करोड़ रुपए थी। हाल ही में चुनाव आयोग में जो ऑडिट रिपोर्ट जमा कराई गई है उसके मुताबिक क्षेत्रीय पार्टियों में सबसे ज्यादा संपत्ति केसीआर की पार्टी भारत राष्ट्र समिति यानी वीआरएस के पास है। पार्टी के पास सात सौ सैंतीस करोड़ सैंतीस लाख रुपए की संपत्ति है। इसके बाद तृणमूल कांग्रेस के पास तीन सौ तैंतीस करोड़ चार लाख रुपए की संपत्ति है।
क्या कांग्रेस के लिए करो या मरो की स्थिति?
तीन बड़े राज्यों राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भाजपा के हाथों कांग्रेस की हार के चंद ही दिनों बाद विपक्षी इंडियन अलायंस की बेहद महत्वपूर्ण बैठक आज मंगलवार को दिल्ली में होने जा रही है। विपक्षी पार्टियों के इस संगठन की ये चौथी बैठक है। राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में जीत के साथ भाजपा की अब 28 में से 12 राज्यों में सरकारें हैं, जबकि चार अन्य राज्यों में इसकी गठबंधन सरकारें हैं। कांग्रेस की तीन राज्यों में सरकारें हैं, जिसमें तेलंगाना में मिली ताजा जीत भी शामिल है। इस बैठक के बाद एक दिन पहले ही अठहत्तर विपक्षी सांसदों को संसद से निलंबित कर दिया गया, जिसके बाद ताजा सत्र में निलंबन किए गए सांसदों की संख्या अब तक एक सौ इकतालीस हो गई है और ये बढ़ती ही जा रही है। ये सांसद गृह मंत्री Amit Shah से संसद में सुरक्षा चूक मामले में बयान की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। संसदीय चुनाव मात्र पांच महीने दूर है और साफ है कि सरकार और विपक्ष के बीच टकराव बढ़ रहा है। कांग्रेस प्रमुख Mallikarjun Kharge ने निलंबन को संसद और लोकतंत्र पर हमला बताया। भाजपा नेता पीयूष गोयल के मुताबिक निलंबित सांसदों के व्यवहार के चलते उन्हें निलंबित किया गया और वो नहीं चाहते थे कि संसद ठीक-ठाक चले। पीडीपी की महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि जिस तरह से हालात है, मुझे नहीं पता कि हमारा लोकतंत्र, हमारा धर्मनिरपेक्षता कितने समय तक सरकार के वार को सह पाएगी। अगर BJP फिर जीतती है तो फिर विपक्ष ही नहीं होगा, संविधान कहीं नहीं होगा, लोकतंत्र कहीं नहीं होगा। भाजपा लगातार ऐसे आरोप को खारिज करती रही है, लेकिन विपक्ष लगातार सरकार पर सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगा रहा है।
पार्टियां आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल भेजने, महुआ मोइत्रा की संसद सदस्यता रद्द किए जाने जैसे कदमों का उदाहरण देती है। भाजपा ने ऐसे आरोपों को खारिज किया है और कहा है कि सरकार एजेंसियों का भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। विपक्षी इंडी अलायंस की बैठक ऐसे वक्त में हो रही है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के सबसे लोकप्रिय नेता है। भाजपा उनके तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने का विश्वास जता रही है और विपक्ष के सामने चुनौती है कि भाजपा को लगातार तीसरी बार संसदीय चुनाव जीतने से कैसे रोका जाए। लेकिन जिस तरह की हालत विपक्ष की है उसको देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि PM Modi और BJP के सामने कोई भी नहीं टिक सकता है। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।